गांधी जी आज उन पसनाल्टीस में से एक हैं जिने आज देश और विदेश के कोने कोने में बच्चे से बच्चा और बड़े से बड़ा व्यक्ति जानता है। मोहंदास करमचंद गांधी पेशे से एक वकील थे। वो 1983 में अपने गुजराती मित्र दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने साउथ अफरीका के डर्बन शहर गए। एक दिन गांधी जी ने डर्बन से केप टाउन जाने वाली ट्रेन में फर्स्ट क्लास सीट की टिकट ली। जब वो अपनी सीट पे बैठने गए तो उन्हें वहाँ से निकाल दिया गया। वो भी ये बोलके कि ये कंपार्टमेंट सिर्फ वाइट लोगों के लिए है। ब्राउन लोग यहां नहीं बैठ सकते। उस समय गांधी जी को काफी बुरा लगा। उस इंसिडेंट के बाद गांधी जी ने साउथ अफरिका में इंडियन मूल के लोगों के साथ एक पार्टी का संगठन किया, जिसका नाम था The Nadal Indian Congress. यहीं से गांधी जी की क्रांती शुरू हुई और शायद इसी वज़ा से भारत भी अंग्रेजों के चंगुल से आजाद हुआ.